सावन के महीने में व्रत करने के नियम क्या-क्या हैं? बहुत ही आसान है। कहते हैं भगवान भोले बाबा इतने भोले हैं कि वो तो एक लोटा जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन फिर भी व्रती को नियम से पूजा करना अपनी श्रद्धा है भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए। देखिए, अगर आप व्रत रख रहे हैं तो सबसे पहले देखिए, यहाँ एक थोड़ा सा क्लियर करूँ, सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर देना, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना और मेरे साथ जुड़े रहना। मैं आपको सही जानकारी देने की कोशिश करूँगी। अब आपने व्रत रखना शुरू करना है तो आपने सबसे पहले अपने मन में वो मनोकामना लानी है और भगवान शिव का स्मरण करके उनसे प्रार्थना करनी है कि मेरी ये मनोकामना है और इस मनोकामना के लिए पूरी करने के लिए मैं आपके सामने सोमवार के व्रत रख रही हूँ, आप उन्हें स्वीकार करके मेरी मनोकामना को पूरा करें। सबसे पहले ये संकल्प ले लें और दूसरा, जब आप ये संकल्प ले लें तो व्रत के दिन आप तामसी भोजन तो बिल्कुल ही ना लें। अगर आप एक समय भोजन लेते हैं तो आपको चाहिए कि आप शुद्ध, स्वस्थ और सात्विक भोजन करें। तामसी भोजन होता है जैसे प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा, ये सब तामसी भोजन में आते हैं। कहते हैं इस महीने में तो बैंगन, मसूर की दाल, जला हुआ भोजन, बासी भोजन बिल्कुल ही नहीं खाना चाहिए। शुद्ध और साफ भोजन, ताज़ा बना हुआ भोजन का सेवन करना चाहिए। कहते हैं इस महीने में दूध का भी सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि भगवान शिव को, शिव का अभिषेक जो है वो दूध से किया जाता है, सो इसलिए दूध का खुद सेवन नहीं करना चाहिए। सावन के व्रती को क्रोध से बचना चाहिए। हो सके तो अपने आप को शांत रखने की कोशिश करें और शांत भाव और प्रेम भाव से भगवान भोलेनाथ के व्रत करें। भगवान शिव को बेलपत्र, भांग, धतुरा, गंगा जल, कच्चा दूध, इससे अभिषेक कराया जाता है और ये चीज़ें सावन के महीने में बहुत आसानी से मिल जाती हैं। भगवान शिव को आप पंचामृत से अभिषेक कराएं। पंचामृत में शुद्ध घी, दही, शहद, शक्कर और दूध मिलाया जाता है। इसे आप पंचामृत तैयार करें और सबसे पहले भगवान शिव को जल अर्पित करें, उसके बाद पंचामृत अर्पित करें, फिर उसके बाद फिर से जल अर्पित करें। इस तरह से आप भगवान शिव की पंचामृत से अभिषेक कराएं। जितनी देर आप ये अभिषेक कराएं उतनी देर ओम नमः शिवाय का जाप लगातार करते रहें। कहते हैं पूजा निर्मल मन और प्रेम से की जाए तो वो उसके लिए एक लोटा जल ही काफ़ी है। आपकी पूजा में प्रेम हो, भाव हो, तो भगवान शिव एक लोटा जल से भी प्रसन्न हो जाएंगे। मेरे साथ जुड़े रहें, स्वस्थ रहें, खुशहाल रहें। धन्यवाद।